मनसे प्रमुख राज ठाकरे, अभिनेता सलमान खान और उनके पिता सलीम खान से मिलने बांद्रा के गैलेक्सी अपार्टमेंट पहुंचे। राज ठाकरे की कार जो अब मुलाकात के बाद सलमान खान के घर से निकल रहे हैं। राज ठाकरे सीधे बांद्रा के गैलेक्सी अपार्टमेंट से निकल रहे हैं। दोपहर 12 बजे के करीब, बारह बजकर पाँच मिनट के करीब राज ठाकरे पूरे काफिले के साथ गैलेक्सी अपार्टमेंट पहुंचे थे सलमान खान के घर पर और सलमान खान और सलीम खान से मुलाकात की और लगभग मुलाकात के एक घंटे बाद वो घर से निकले। आ, देख सकते हैं सलमान खान के घर के बाहर सुरक्षा के कड़े प्रबंध हैं। सुरक्षा के कड़े प्रबंध के बीच आ, राज ठाकरे गए थे और चूंकि दोनों ही वीआईपी हैं, बीते दिनों सलमान खान को धमकी भी मिली थी, इस लिहाज से सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। आ, सवाल ये उठता है कि आखिरकार राज ठाकरे जो कि एक राजनीतिक व्यक्ति हैं, एक पार्टी के प्रमुख हैं, उन्होंने अभिनेता सलमान खान और उनके पिता सलीम खान से मुलाकात क्यों की? दरअसल आगामी विधानसभा चुनाव से पहले एक मराठी फिल्म आ रही है, इस फिल्म का नाम है एक नंबर। ये ये जो फिल्म है इसे सह्याद्री फिल्म्स बना रही है। सह्याद्री फिल्म्स राज ठाकरे की कंपनी द्वारा बनाई गई फिल्म है और ये जो फिल्म है ये महाराष्ट्र की राजनीति पर आधारित है, कार्यकर्ताओं की भावनाओं पर आधारित है और यहाँ तक कि ये भी चर्चा है कि ये फिल्म राज ठाकरे के जीवनी से प्रेरणा लेकर बनाई गई है। और इस फिल्म का कल टीज़र रिलीज़ होने वाला है। उसका टीज़र मुंबई के बांद्रा में ताज लैंड्स एंड होटल में रिलीज़ होगा और उसी टीज़र रिलीज़ से पहले, उस ट्रेलर के रिलीज़ से पहले आ, खुद राज ठाकरे पहुंचे थे सलमान खान और सलीम खान को निमंत्रण देने के लिए, उन्हें फिल्म का ट्रेलर दिखाने के लिए इस ट्रेलर को रिलीज़ किया जाएगा। और एक देखिए मुलाकात के बाद एक और गाड़ी निकल रही है, संभवतः सलमान खान की गाड़ी है ये। जिस प्रकार का पुलिस कॉन्वॉय है, सलमान खान की गाड़ी निकल रही है, इसलिए बाकी जगह बाकी गाड़ी को रोक दिया। सलमान खान आगे की सीट पर बैठे हुए हैं, उन्होंने हाथ दिखाकर अभिवादन भी किया और सलमान खान भी अपने घर से निकले। आपने देखा कि दोनों के बीच मुलाकात हुई और मुलाकात के बाद भारी सुरक्षा घेरे में सलमान खान का भी काफिला निकल चुका है। आ, कुल जो पूरी मुलाकात थी लगभग एक घंटे की मुलाकात थी। एक नंबर जो फिल्म आ रही है राज ठाकरे की, सह्याद्री फिल्म्स कंपनी के द्वारा बनाई गई फिल्म है। ये 10 अक्टूबर को फिल्म रिलीज़ होने वाली है। इससे पहले इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज़ होने वाला है और ट्रेलर बांद्रा के ताज लैंड्स एंड में रिलीज़ होगा। और इस ट्रेलर के रिलीज़ के निमंत्रण के लिए राज ठाकरे खुद पहुंचे थे सलमान खान और सलीम खान के यहाँ पर। उन्होंने इस ट्रेलर को यहाँ पर दिखाया और निमंत्रण भी दिया कि ये फिल्म सह्याद्री फिल्म्स की बनाई हुई फिल्म है और इसे देखने के लिए और इसे अप्रिशिएट करने के लिए खान परिवार के सदस्य पहुंचे। आपको बता दें कि खान परिवार, चाहे सलीम खान हो, सलमान खान हो, इनका राज ठाकरे से बहुत पुराना संबंध है, पारिवारिक संबंध भी है। अक्सर जो कार्यक्रम होते हैं पारिवारिक कार्यक्रम, उसमें मुलाकात होती रहती है। बीते दिनों जब सलमान खान को धमकी मिली थी, उसके बाद खुद राज ठाकरे उनका हालचाल जानने के लिए उनके घर पर पहुंचे हुए थे। तो एक पारिवारिक संबंध भी है, लेकिन इस बीच महाराष्ट्र में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले राज ठाकरे के कंपनी सह्याद्री फिल्म द्वारा जो नई फिल्म आ रही है, इस फिल्म का नाम है एक नंबर, और इसी फिल्म के ट्रेलर रिलीज से पहले ये मुलाकात हुई है और 10 अक्टूबर को ये फिल्म रिलीज होगी। माना जा रहा है कि विधानसभा चुनाव से पहले ये फिल्म मनसे के हित में, मनसे के फेवर में आ, काम कर सकती है और इसी उद्देश्य से इस फिल्म को 10 अक्टूबर को रिलीज़ किया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ एक मुद्दा सलमान खान की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। सलमान खान की सुरक्षा को खतरा है, बार बार धमकी मिलने का मामला सामने आ चुका है। बीते दिनों जो धमकी देने वाले लोग थे उन पर पुलिस ने कार्रवाई भी किया था, लेकिन कोई भी गलती ना हो, कोई भी अप्रिय घटना ना हो, कोई भी बाहरी व्यक्ति सुरक्षा के घेरे में ना घुस सके, इसका भी ध्यान यहाँ पर रखा जा रहा है। कैमरामैन आसिफ खान के साथ Mrityunjay Singh, ABP news, Mumbai.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.